हलो फ्रेंड्स, वालकम अन्माइ यूट्यूब चैनल दमोबाइल सेटिंग ओपो ने एप स्रीज को कंटिनियूम करते हुए एक नया मॉडल मार्कीट में इंडिड्यूस किया है ओपो एप 17 प्रो आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर ओपो एप 17 प्रो की अन्बॉक्सिंग करने वाला हूँ आईएगा देखते हैं ओपो आप 17 प्रो में क्या खास बात है और क्या फीचर्स हैं इसके लेकिन उससे पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सकाइब कर दीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे हैं आईएगा वीडियो को सुरू करते हैं आईएगा सुरू करते हैं ओपो एफ 17 प्रो की अन्बॉक्सिंग मेरे पास हैं यहां पर ओपो एफ 17 प्रो मैं इसको अन्बॉक्स करने जा रहा हूं जिसे कि सबसे पहले यहां पर यह बहुत ही एक्स्क्लूजिव केस इन्होंने बन लग रहा है F17 Pro F17 Pro ये ये दिखेगा F17 Pro बैक पैनल से बहुत ही आलेशान ये लग रहा है बैक पैनल पर Quad Cam setup दिया गया है तब तक मैं से start कर देता हूं और मॉबाइल के अंदर डबबे के अंदर देखते हैं क्या चीज़े हैं यहां पर ये एक प्रोटेक्टिव केस और इसके साथ में कुछ गाइडलायन के लिए ये आप्शन दिए गए हैं और साथ ही मॉबाइल का जो चार्जर है वो है वूग चार्जर देखेगा यहां पर ओपो ने ये एक्स्क्लूजिव चार्जर है 5 वोल्ट 6 एंपियर यानि कि 30 वाट का ये जो वूक से रिलेटीड है यानि कि मॉबाइल के अंदर जो चार्जर टेक्नालोजी होगी वो इन तीनों चीजों से ही सपोर्ट करेगी अदरवाइस ये सपोर्ट नहीं करेगी तब तक मैं सारी चीज़े आपको एक्साइट रखता हूँ आएगा रिव्यू करते हैं मॉब आपका एक्टिवेट हो गया है आएगा देखते हैं मॉबाइल में क्या क्या चीज़े हैं मॉबाइल देखेगा पास लूप बहुत ही अच्छा लग रहा है और बहुत ही इंप्रेसिव इसका रेट जो स्क्रीन रिफ्रेश रेट है वो भी बहुत अच्छा है आएगा रोएस का 7.2 पर और अंड्रोइड 10 पर और अक्टा को प्रोसेसर मेडिया टेक का प्रोसेसर है इसमें हीलियो पी 95 जिसकी क्लॉक स्पीड है 2.2 गीगा हर्ट्स की और इसके अंदर रैम दी गई है 8GB यानि कि आप कोई भी गेम इसके अंदर खेलते हैं तो आपको बहुत ही और देखेगा यहां पर 128GB का इंटरनली स्टोरीज है और इसके अंदर अभी तक कोई SIM नहीं लगाई गई है SIM के लिए इसमें ट्रॉपल काड स्लोट है यानि कि इसमें आप ट्रॉपल काड यूज कर सकते हैं 256GB तक का मेमरी काड एक्स्टेंड कर सकते हैं और कुछ फीचर तीर है एर जेस्टर के बारे मैं आपको बता तहूं कि क्या है यह जिव बहुत हाइल लाइट किया जा रहा है इसे आप मोबायल के अंदर नबी справ见 तो फेर ढ़िंग और यहां पर gesture and motion, उसके बाद यहां पर एक option दिया जारा है air gesture, इसको आपको on करना होगा, जैसे आप इसे on करेंगे तो यहां पर एक instruction दिये गई है, कि यह आप हाद को 20 से 40 cm दूर रख कर आप इस तरीके से दिखेगा, swipe up करेंगे तो आपके mobile से जो call हो पिक हो जाएगी, और इसे आप scrolling में भी यूज़ कर सकते हैं, यह बहुत ही highlighted है, इसके अंदर dark mode और mobile का जो camera setup है, back camera को इस तरीके से setup दियार किया गया है, चार camera इसके अंदर है, यानि कि 48 megapixel, 8 megapixel, 2 megapixel और 2 megapixel चार camera दिये गए हैं, और mobile की तिकनेस है, देख सकते हैं, आप बहुत ही slim बनाए गई और इसका जो weight है, बहुत ही light weight मैं feel कर पा रहा हूँ, weight है इसका 164 gram, और mobile का जो camera है, एक बार camera open करके देख लेते हैं, सबसे पहले में यहाँ कैमरे की icon पे जैसी मैंने टैप किया, तो यहाँ पर यह camera अप लेबल हो गया, आपका और देखे का मैंने एक picture काप्चर करने जा रहा हूँ, बिलकुल यह front यह back camera है, जैसे मैंने picture capture की है, बहुत ही detailing और sharp detail है, और अगर बात करें front camera की तो front camera भी बहुत ही अच्छा front camera है, इसमें dual camera दिया गया है, मेरे एसाब से भी बहुत ही अच्छा mobile है, 3.5 mm audio jack है, और type C charging के साथ इसके अंदर वू 4.0 यूज की गई है, यानि कि mobile के अंदर 4000 mh की battery 53 minute में आपकी full हो जाएगी, I hope ये वीडियो आपको समझ आयोगी, इस तरह की बहुत सारी वीडियो मेरे चैनल पर दी गई है, तो प्लीज मुझे कमेंट करके बताएगा कि अब 17 pro के बारे में आपकी क्या राए है, Thank you so much, have a nice day.